नमस्कार दोस्तों अभी अभी की सबसे बड़ी ख़बर जी हां दोस्तों मध्य प्रदिक्स के बाला घाट जिले से बहुती बड़ी ख़बर आ रही है यहाँ पर आज एक महिला ने एक साथ चार बच्चों को जनम दिया है इन में तीन लड़के और एक लड़की सामिल है फिलाल चारों बच्चों की हालत नाजुक बताई जा रही है डॉक्टर का कहना है कि बाला घाट जिले में अपनी तरह का संभवत है पहला मामला है जहान एक महिला ने एक साथ चार बच्चों को दुस्तो जनम दिया है बच्चों का जनम जिला अस्पताल में हुआ जहां उन्हें फिलाल निगरानी में रख गया है डॉक्टर का कहना है कि बच्चों की सेहत को लेकर अभी निस्चित रोफ से कुछ नहीं कहा जा सकता जानकारी देते हुए जिला अस्पतार के बाल रोग विसेसक डॉक्टर निले जेन ने बताया कि एक महिला द्वारा चार बच्चों को जनम देने का ये संभवत है पहला मामला है उन्होंने कहा कि ऑपरेशन के जरिये चारों बच्चों का जनम हुआ है सबी बच्चे गुन 30 वे हपते में ही पैदा होगे यानि अभी जनम से करीब 9 हपते बाकी है जिसके चलते उन्हें निगरानी में सक्त जरुद है डाक्टर जेन के मुताविक बच्चों का वजन भी काफी कम है चारों बच्चों का वजन कुल 1 K लो के आसपास है साती बच्चों को सास लेने में तकलीप हो रही है बच्चों की सेहत के वारे में पूछे जाने पर उन्होंने कहा कि अभी निश्चित तोर पर कुछ नहीं कहा जा सकता है फिलाल बच्चों को निगरानी में रखा जा रहा है तो बहुती बड़ी ख़बार जहांपर एक महीरा ने एक साथ चार बच्चों को जनम दिया है और चारों बच्चों की हालत अभी नाजुक पताई जा रही है आप देखते कि आगे क्या होता है बहुती बड़ी जान करें आप मारी वीडियो कहां से देख रहें कॉमेंट में बताएं चेनल को सब्सक्राइब करें अपनी राइक कमेंट में जिरू लिखेंगे